कक्षा छठवीं एवं सातवीं का जो रिजल्ट है वो ऑनलाइन RSK MP portal से तैयार किया जा रहा है और इसके लिए छात्रों के जो प्राप्तांक हैं इन्हें हमने RSK MP portal पर दर्ज किया। अब प्राप्तांक की प्रविष्टि करते समय एक लास्ट ऑप्शन इसमें बचा हुआ था और वो था वार्षिक परीक्षा में छात्रों के प्राप्तांकों की प्रविष्टि के, और इस ऑप्शन को भी RSK MP portal पर ऐड कर दिया गया है। साथ में जो ऑप्शन है वो एक्टिव भी हो गया है। अब इस ऑप्शन में यदि हम देखें तो थोड़ा सा चेंज है, इसमें जब हम प्रविष्टि करेंगे तो दो ऑप्शन हमें दिखाई देंगे। आइए देखते हैं कि वार्षिक परीक्षा के लिए छात्रों की जो प्राप्तांक है इनकी प्रविष्टि कैसे करना है। तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें RSK MP portal पर अपने यूज़र आईडी पासवर्ड से लॉगिन कर लेना है। जैसे हम लॉगिन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमारे सामने आएगा, जहां सिक्स सेवन एग्जाम 2023-24 का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि मार्क्स एंट्री एनुअल एग्जाम का एक नया ऑप्शन इसमें ऐड कर दिया गया है। अब इसे हमें ओपन करना है और ओपन करने के बाद में कक्षा का चयन कर लेना है। और जैसे हम कक्षा का चयन करेंगे और शो पर क्लिक करेंगे तो संबंधित कक्षा में जितने छात्र होंगे उन सभी के नाम नीचे आ जाएंगे। अब प्राप्तांकों की प्रविष्टि करते समय आप देखेंगे कि एक छात्र का नाम लिखा हुआ है और छात्र के सामने दो ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेंगे। पहला जो ऑप्शन इसमें आप देखेंगे पहले बॉक्स में पी लिखा हुआ है सभी बॉक्सों में और ग्रीन बना हुआ है। इस पर क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे कि एक और सब ऑप्शन इसमें आएगा ए का, अर्थात दो ऑप्शन जो इसमें दिए गए हैं। पहला जो ऑप्शन यदि छात्र प्रेजेंट है तब पी ही रहने देना है और यदि छात्र संबंधित विषय में यदि एब्सेंट है तब उसे ए कर देना है। जैसे आप ए करेंगे अर्थात एब्सेंट करेंगे तो नीचे का जो बॉक्स है वो फ्रीज हो जाएगा, इसमें आप प्राप्तांकों की प्रविष्टि नहीं कर पाएंगे। और यदि छात्र उपस्थित है, प्रेजेंट है, तब पी पर ही सिलेक्ट रहने देना है और नीचे छात्र के जो मार्क्स हैं इनकी प्रविष्टि कर देना है। मार्क्स की प्रविष्टि करते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है कि 60 अंकों में से छात्र ने जितने भी अंक प्राप्त किया हो सीधे इसमें आपको दर्ज कर देना है। सपोज 60 अंक में से 50 अंक यदि छात्र ने लिया है तो 50 की प्रविष्टि कर दें। इसी प्रकार द्वितीय भाषा जो है हमारी उसमें छात्र ने जितने भी अंक लिया हो वो आपको इसमें सीधे दर्ज करना है। कहने का तात्पर्य कि 60 अंकों में से आप देखेंगे कि ऊपर भी लिखा हुआ है कि आउट ऑफ जो मार्क्स हैं इसमें आउट ऑफ 60 मार्क्स, अर्थात 60 अंकों में से छात्र के जो भी प्राप्त अंक होंगे वो हमें इसमें सीधे दर्ज कर देना है। तो छात्र ने जितने भी अंक लिया हो सीधे आपको इसमें दर्ज करना है, अधिभार की प्रविष्टि इसमें नहीं होगी। तो इस प्रकार से हम देखें तो सभी छात्रों के नाम के सामने इसमें आपको यदि कोई छात्र एब्सेंट है तो ए पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप ए पर क्लिक करेंगे तो नीचे का जो बॉक्स है वो फ्रीज हो जाएगा, इसमें आप प्रविष्टि नहीं कर पाएंगे प्राप्तांकों की। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने एब्सेंट किया तो नीचे का जो बॉक्स है वो फ्रीज हो गया है। इस प्रकार से सभी छात्रों की प्रविष्टि कर देने के बाद में हमें स्क्रीन को नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे आप देखेंगे कि एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा वेरीफाई एंड सबमिट का, जैसे आप देख सकते हैं वेरीफाई एंड सबमिट। जैसे हम क्लिक करेंगे तो एक सत्यापन के लिए मैसेज आएगा, तो आपको यस वेरीफाई डेट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ अपडेटेड सक्सेसफुली का एक मैसेज आएगा, आपको ओके कर देना है। अब यदि किसी प्रकार से त्रुटि हो गई हो तो आपको फिर से उसी कक्षा को ओपन करना है, सो पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में सभी छात्रों के नाम आ जाएंगे और आप एक एक करके फिर से इसमें सुधार कर सकते हैं, प्रविष्टि कर सकते हैं। कहने का तात्पर्य कि यदि एक बार हमने प्रविष्टि कर दिया और इसमें यदि कोई त्रुटि होती है तो आप इसमें सुधार भी कर सकते हैं। सुधार करने के बाद में जैसे यहाँ पर जीरो नहीं है, जैसे पैंतीस अंक है तो हम पैंतीस अंक यहाँ पर दर्ज कर देते हैं और लास्ट में फिर से आपको वेरीफाई एंड सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो पुनः सत्यापन के लिए मैसेज आएगा कुछ इस प्रकार से, आपको यस वेरीफाइड इट पर क्लिक करना है, एक सक्सेस का मैसेज आएगा और छात्रों की जो प्रविष्टि है वो हो जाएगी। तो इस प्रकार से हम बहुत ही आसानी से वार्षिक परीक्षा के लिए कक्षा छः और सात के जो छात्र हैं इनके प्राप्तांकों की प्रविष्टि कर सकते हैं। इसमें एक नया ऑप्शन ऐड किया गया है और वो है प्रेजेंट और एब्सेंट का। यदि छात्र एब्सेंट है तो ए पर आपको क्लिक करना है और प्रेजेंट है तो पी पर ही क्लिक रहने देना है। तो आशा है जानकारी आप समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।